पुर्शों के अंदर पुर्शों के अंदर सबसे ज्यादा प्रॉब्लम देने वाली बात क्या होती है क्या आपको पता है? बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम देने वाली सिरफ एक ही बात होती है पुर्शों के अंदर और वो होती है तन की दुर्गन पूरा दिन काम करने की वज़े से धूप में पसीना बहाने की वज़े से उनके शरीर से कई पार दुरगंदाने लगती है जिसकी वज़े से वो खुद तो परिशान होते हैं और अपने आस पडोसियों को भी परिशान कर देते हैं इसलिए मैं आपके दोस्त नायरा अज लेकर आएं हूँ के पुर्शों को कैसे सुगंदित शरीर देकर उनके रेख ग्रूमिंग टिप्स को आप आजमा सकते हैं अगर आपके शरीर से ज्यादा बद्बू आती है जिसकी वज़े से आपको बहुत पसीना भी आता है तो आपको बैक्टीरिया रोधी साबू का इस्तिमाल करना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से आपके शरीर के अंदर बैक्टिरिया कम उपजेगी जिसकी वज़े से पसीना आने पर भी बद्बू बहुत कमाईगी अगर आप सूती टी शर्ट या फिर शर्ट का प्रयोग करते हैं तो आपको पसीना कमाईगा क्योंकि सूती कपड़े ज़द ही पसीना सोक लेते हैं जिसकी वज़े से हमारे शरीर में बद्बू भी नहीं आती अपने अंडरांस को बिलकुल साफ रखें महिलाओं की तुलना में पुर्शों के अंडरांस के बाद ज्यादा होते हैं जो बहुत ही ज्यादा बद्बू पैदा करते हैं इसलिए आप एक दिन के अंदर दो या तीन बार अपने अंडरांस को अच्छी तरीके से साफ जरूर करें टिप नंबर 4 जुराबो को रोजाना बद्ले जी हां कई बार फसीनी की वज़े से हमारे मोजों से भी बहुत ज्यादा बद्बू आने लगती है जो हमें बहुत परिशान करती है इसलिए अगर आपके मोजों से भी बद्बू आती है तो सबसे पहले तो अपनी जुराबो को रोजाना बद्ले और दूसरा अपने पहलों की सफाई अच्छे तरीके से करें सो फ्रेंड्स ये थे पुर्शों के शरी को सुगंधित बनाने के लिए कुछ गुरूमी टिप्स आप इन टिप्स को आजमाईए और अपने व्यूस को हमारे सा शेर करिए मेरी ब्यूटी और हेल्स से रिलेटीड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजे तब तक नापकी दोस्त नायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ